Hello friends, welcome back to my channel. तो आज का हमारा टॉपिक है हिना, henna application और हिना की हम थ्योरी आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले हिना जो हम कलर करते हैं उसका बेस शेड क्या रहता है, तो वो रहता है 4.45। तो आपको बेस शेड पता होगा, मैंने एक वीडियो में कलर थ्योरी में आपको बताया है, वो टेन बेस शेड है, उसमें से फोर है ब्राउन और फाइव है लाइट ब्राउन। तो इसके बीच में आता है ये 4.45 का कलर, मतलब ब्राउन के शेड में आपको हिना हम लगाते हैं बालों पर तो उसका शेड आपको मिलेगा। पिगमेंट रहेगा, रेड ऑरेंज पिगमेंट रहेगा, रिफ्लेक्शन रहेगा उसका, रेड ऑरेंज का रिफ्लेक्शन रहता है। तो इसलिए हम हिना जिसको ब्राउन कलर करना है हेयर को नेचुरली, तो वो हिना यूज़ करते हैं। तो henna is a herbal product. उस आपने वो प्लांट देखा होगा हिना का, ग्रीन पत्तियाँ छोटी छोटी रहती हैं, तो ये हर्बल प्लांट रहता है। It absorb heat, और जिनको हीट बहुत ज़्यादा है तो जैसे तो वो अपनी बॉडी की हीट एब्जॉर्ब कर लेता है। मेहंदी तो बालों पे जैसे हम मेहंदी लगाते हैं तो हीट एब्जॉर्ब करते ठंडा ठंडा लगता है हमें। It it's not used in low BP. ये जिनका लो बीपी है उस पर ये यूज़ नहीं कर सकते, उनके सर हेयर पे हम हिना नहीं लगा सकते। नेक्स्ट है henna is very small herbal plant. सकते हैं। तो ये फर्स्ट इन्वेंशन इन इजिप्ट, इसका फर्स्ट इन्वेंशन इजिप्ट में हुआ। Used by queen in Egypt. जो जो ये henna herbal plant henna as a henna use किया वो इजिप्ट की रानी, उसका नाम है क्लियोपात्रा, उसने यूज़ किया। और इसको it gives colour red और रेड ऑरेंज। इट कौन सा कलर देगा जब हिना हम एप्लीकेशन करते हैं तो आपको रेड ऑरेंज पिगमेंट मिलेगा। Use for colour and conditioning. हम ज़्यादातर हिना यूज़ करते हैं एज ए कंडीशनर यूज़ करते हैं और हमें एक अच्छा सा कलर भी मिलता है, तो इसके लिए हम हिना यूज़ करते हैं। अप्लाई इन 15-20 डेज़, और ये हमें हम यूज़ कर सकते हैं 15-20 डेज़, कोई कोई वन मंथ तक भी, वन मंथ के लिए ये लगाता है, वन मंथ के बाद फिर से लगाता है। तो अप्लाई आप ऐसे अप्लाई कर सकते हो कि 15-20 डेज़ में आप वन टाइम लगा सकते हो। It is semi permanent colour, ये सेमी परमानेंट कलर होता है। हिना लगाने के क्या क्या एडवांटेज है। हिना मतलब मेहंदी, जो मेहंदी पाउडर मिलता है आपको, और नेचुरल प्लांट का भी आप पीस के बना सकते हो, जो भी है आप जैसे लगाना चाहे। हर्बल प्रोडक्ट ही यूज़ करना है। किसी किसी में केमिकल मिक्स आपको हिना पाउडर मिलते हैं, वैसे नहीं चाहिए। ऑर्गेनिक तरीके से आपको हिना यूज़ करना है, तभी उसके आपको फ़ायदे भी मिलेंगे। नहीं तो फिर वो रहता है मार्केट में थोड़ा इम्प्योरिटी वाला मिलता है, वो नहीं चाहिए। तो डायरेक्ट आप मेरे ख्याल से आप फ्रेशली पत्ते तोड़ के पीस के फिर आपके कुछ इंग्रेडिएंट मिला के आप लगा सकते हो बालों पे, तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो फर्स्ट अभी हम देखेंगे advantage. What is the advantage of application of henna? तो it has no chemical reaction because it is herbal. ये हर्बल है तो इसका कोई हमें केमिकल रिएक्शन नहीं मिलेगा, अपने बालों पे इसका कोई केमिकल साइड इफेक्ट नहीं होगा। No chemical reaction means no side effect because it is herbal. It is conditioning, इसमें कंडीशनिंग एजेंट है, gives natural shine and colour. इसमें हीना में नेचुरल कंडीशनिंग एजेंट होता है जिससे हमें शाइन मिलता है और कलर भी मिलता है। Improve the hair growth, hair growth improve होने में भी हेल्प मिलती है। It is good for split split end, जिनके जो एंड में स्प्लिट हेयर रहते हैं उसके लिए भी ये गुड सॉल्यूशन है। It is good in high BP and headache, जिनके सर में दर्द रहता है, जिनका हाई बीपी रहता है, उनके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। गुड फॉर डैंड्रफ, और ये डैंड्रफ के लिए भी अच्छा है, हेयर फॉल के लिए भी अच्छा है, डैंड्रफ के लिए भी अच्छा है और हेयर क्वालिटी के लिए भी अच्छा है। अभी हम देखेंगे henna application के डिसएडवांटेज। जैसे फ़ायदे होते हैं उस उसके नुकसान भी होते हैं। तो क्या क्या नुकसान रहेगा? It gives red colour which is white, ज़्यादा वाइट बाल रहते हैं तो उस पर हम जैसे मिक्स रहता है, स्टार्टिंग में आपके रूट के पास में आपके वाइट हेयर रहता है और बाकी के थोड़े आपके नेचुरल बेस शेड रहता है ब्राउन के, तो वो होता है जो वाइट कलर है उस पर बहुत ज़्यादा रेड कलर आता है, बाकी इसमें रेड ऑरेंज मिक्स आता है। तो ऐसा हो जाता है कि वाइट हेयर पे बहुत ज़्यादा रेड कलर दिखता है। Too much henna hair become dry, ज़्यादा हीना लगाने से आपके हेयर ड्राई होते हैं। थर्ड पॉइंट है do not use too much henna because it overlap the cuticle layer. तो आपको मैं साइड में दूंगी कि कैसे आपको, वैसे भी मैंने बताया है क्यूटिकल लेयर का हमने देखा है, तो उसमें आप देख सकते हो जो बाहर की लेयर रहती है क्यूटिकल लेयर, तो उस वो पूरा क्लोज हो जाता है, उसके ऊपर ही ओवरलैप हो जाता है henna application. तो अंदर आपका मॉइस्चर लेवल इसी वजह से ड्राई होता है कि आपके हेयर ब्रीथ नहीं कर पाते, लॉक हो जाता है, क्योंकि आपका पूरा जैसे ये आपका है लेयर, तो यहाँ पे आप बोल सकते हैं ये क्यूटिकल लेयर है सबसे बाहर का, ये मेडुला, और ये होता है ना आपका कॉर्टेक्स। ये क्यूटिकल लेयर पे आप हिना अप्लाई करते हो तो पूरा ऐसे लॉक कर देता है ये पूरा, तो इसके अंदर आप कुछ नहीं डाल सकते क्योंकि ये इसने पूरा उसको ओवरलैप कर दिया। तो क्या हो गया, do not use too much henna because क्यों नहीं हमें हिना ज़्यादा यूज़ करना, because it overlap the cuticle layer. जो सबसे बाहर का लेयर है उसके ऊपर ये ओवरलैप कर देता है और क्लोज कर देता है क्यूटिकल को। तो cuti close the pore and hair can't breathe, तो हेयर भी ब्रीथ नहीं कर सकते और इसकी वजह से आ, हम जो न्यूट्रिशन न्यूट्रिएंट होते हैं हेयर के लिए चाहिए वो पेनिट्रेट नहीं होते, तो लॉक लॉक हो जाता है, तो मॉइस्चर भी नहीं, न्यूट्री न्यूट्रिशन भी हेयर को नहीं मिलता और ड्राई होने के चांसेस रहते हैं। फोर्थ पॉइंट
फोर्थ पॉइंट है as per the result scalp become oily and hair become dry. तो इसका क्या हमें रिजल्ट मिलेगा कि स्काल्प के नज़दीक एक दो इंच के पास आपको ऑयली मिलेगा, बाकी के हेयर आपको ड्राई मिलेंगे।
ज़्यादा हम Henna application अप्लाई करेंगे तो हमारे हेयर ड्राई होते हैं, इसलिए फिफ्थ फिफ्थ पॉइंट है after application henna to deep conditioning the hair will always remain healthy and will always shine. अगर आपके हेयर हिना हिना की वजह से बहुत ड्राई होते हैं तो आपको डीप कंडीशनिंग करना ज़रूरी है, इससे आपके बाल हेल्दी रहेंगे, हेल्दी रहेंगे तो वो शाइन करेंगे। तो आपको ये याद रखना है कि आप जितना हिना यूज़ करते हैं उसके बाद आपको डीप कंडीशनिंग ट्रीटमेंट लेना ही है, तो आप आपके बालों को हेल्दी रख सकते हैं।
एप्लीकेशन मेथड, तो Henna application कैसे करना है? Henna apply with the brush clockwise from the center in circular motion. In this way the hair does not tangle. Henna look neat and the hair can be washed easily. मतलब जैसे यहाँ पे तो आप यहाँ पे ऐसे उसका सर्कल बना के ऐसे राउंड में करोगे तो ये आपका प्रोफाइल सेक्शन रहेगा, उसमें आप थोड़े ऐसे ऐसे सेक्शन लेके इसके ऊपर ओवरलैप करोगे, ऐसे लेकर आओगे, ऐसे ओवरलैप करोगे, तो ऐसे आपको ये ऐसे जुड़ा बना, इस जगह पे जुड़ा बनेगा। सारे आपको हेयर ऐसे ऐसे लेकर क्लॉकवाइज।
तो इस तरीके से आप यहाँ पे जुड़ा बनाओगे क्राउन पे, तो इससे आपका henna application नीट क्लीन लगेगा और वॉश करने पर वो इजीली निकल भी जाते हैं, टैंगल फ्री रहेंगे। और नेक्स्ट पॉइंट है, सेकंड पॉइंट है, after completing the whole head put cotton at hair line. सबसे पहले आपको हीना लगाने से पहले वैसलीन लगानी है आपके हेयर लाइन पे, फ्रंट और कान के। जैसे हीना नीचे जब आती है तो आपके स्किन पे वो कलर लगने का चांस रहता है, तो आपको वैसलीन लगाना है। और कंप्लीट होने के बाद, इवन आपने नहीं लगाया वैसलीन तो कॉटन आपको कंप्लीट होने के बाद आपको कॉटन रखेंगे हेयर लाइन पे एंड शावर का शावर कैप डालेंगे सर पे। अभी नेक्स्ट पॉइंट हमारा है things things required for henna. तो हीना लगाने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए? तो सबसे पहले आपके पास कोम्ब होना चाहिए, कोम्ब चाहिए। सेकंड आपके पास ब्रश चाहिए हीना लगाने के लिए। थर्ड है प्लास्टिक और ग्लास बाउल यूज़ करना है, प्लास्टिक और ग्लास बाउल यूज़ करना है। फोर्थ कॉटन, फिफ्थ है शावर कैप, सिक्स है टेलकॉम, सेवन है हैंड ग्लोव्स। अभी हम जैसे henna as a conditioner use करना है तो हमें क्या-क्या चाहिए यूज़ करेंगे, तो ये वाले इंग्रेडिएंट, कौन से इंग्रेडिएंट चाहिए? Henna as a conditioner use करेंगे तो कौन से इंग्रेडिएंट चाहिए आपके पास? तो वन कप हीना पाउडर, जैसे आपने हीना पाउडर लिया उसमें आप क्या डालोगे, हाफ कप आंवला पाउडर, वन टेबलस्पून मेथी powder, one tablespoon coffee powder. ये कॉफ़ी पाउडर आपको कलर के लिए यूज़ करते हैं ज़्यादातर। Next point, tea leaves, water to form a paste. सबसे पहले आप चाय पत्ती को उबाल लेंगे, उबाल लेने के बाद उसको ठंडा करेंगे। उसके बाद ठंडा करने के बाद आप उसमें हीना पाउडर में डालेंगे। ये भी कलर आने के लिए यूज़ होता है। हाफ लेमन, जब आपके hair, if the hair is dry, आपके हेयर ड्राई होंगे और डैंड्रफ होगा तो आप उसमें हाफ लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। वन फुल लेमन, जब फुल लेमन कब यूज़ करेंगे, if the hair is oily, आपके हेयर ऑयली होंगे तो आप एक फुल, फुल लेमन यूज़ करोगे। वन एग होल, एक पूरा एग आप कब यूज़ करेंगे करोगे, वन एग होल कब यूज़ करोगे? एक पूरा एक पूरा अंडा आपको यूज़ करना है। If the hair is dry, आपके हेयर ड्राई है तो आप पूरा एक एग यूज़ करोगे और इससे आपके बालों को शाइन बहुत सिल्की एंड शाइनी होते हैं क्योंकि इसमें प्रोटीन की मात्रा होती है। एक एग वाइट, जो पूरा एक एग है उसमें सिर्फ येलो वाला निकालना है, सिर्फ वाइट वाला आपको यूज़ करना है। जब आपके बाल, if the hair is oily, आपके बाल ऑयली है तो आपको एग में से सिर्फ वाइट ही यूज़ करना है। एक टीस्पून ऑयल, एक, एक टीस्पून आप one teaspoon oil if the hair is dry. आपके हेयर ड्राई है तो आप एक टेबल स्पून ऑयल यूज़ करो, करोगे। One teaspoon oil if the hair is dry. Half cup curd, दही लेंगे half cup if the hair is dry और फॉलिंग हेयर, hair fall हो रहा है और हेयर ड्राई है तो आप हाफ कप कर्ड यूज़ करेंगे। ऐसे as a, as a conditioner आप हिना यूज़ करेंगे। अगर आपको मेरा ये वीडियो, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए, जिससे कि मेरा नेक्स्ट वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.